मध्य प्रदेश के मौसम समाचार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर रोजाना मौसम अपडेट देखने को मिलेगा। वीडियो को शुरू करने से पहले आप कमेंट में अपने जिले का नाम जरूर लिखें ताकि आपके जिले का भी मौसम अपडेट हम दे सकें। वीडियो बहुत ज्यादा यूजफुल है तो अंत तक इसे जरूर देखें। चलिए जानते हैं आने वाले दिनों में मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहने वाला है। क्या मध्य प्रदेश में कड़ाके की ठंड पड़ने वाली है या फिर ठंड से राहत मिलेगी? क्या मध्य प्रदेश में आने वाले दिनों में काफी तेजी से बरसात होगी या फिर बारिश का मौसम अभी नहीं बन रहा है? ये सब हम जानेंगे, लेकिन सबसे पहले हम जानते हैं मध्य प्रदेश के अलग-अलग जिलों का हाल, यानी कि कहां पर कितना तापमान बना हुआ है। तो आपको बता दें कि मध्य प्रदेश में मौसम स्थिर बना हुआ है, तापमान में उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है। और आपको बता दें कि बीते 24 घंटे में बालाघाट में हल्की बारिश भी रिकॉर्ड की गई है। प्रदेश में रीवा सबसे ज्यादा ठंडा रहा, यहां पर रात का पारा 7.2 डिग्री सेल्सियस तक रहा और मौसम विभाग की माने तो कुछ जिलों में हल्की छिटपुट बारिश होने के आसार हैं। आपको पहले तापमान की बात करते हैं और उसके बाद हम आपको बताएंगे कि कहां पर बारिश की संभावना बनी हुई है। मध्य प्रदेश के रीवा में 7.2 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, नौगांव में 7.5 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, खजुराहो में 7.8 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, उमरिया में 8.5, ग्वालियर में 9.3 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, मंडला में 9.5 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा, पचमढ़ी में 9.6 डिग्री सेल्सियस तापमान रहा। भोपाल की बात करें तो यहाँ पर न्यूनतम तापमान 13.4 रहा, अधिकतम तापमान यहाँ पर 27.7 रहा। इंदौर की बात करें तो अधिकतम तापमान 27.3, न्यूनतम तापमान 16.5 रहा। जबलपुर में अधिकतम तापमान 26.8 और न्यूनतम तापमान 11.3 डिग्री सेल्सियस रहा। इसके अलावा खरगोन में काफी तेजी से गर्मी पड़ रही है। आपको बता दें खरगोन में अधिकतम तापमान 34 डिग्री तक रहा, यानी कि खरगोन में काफी तेज गर्माहट बनी हुई है। मौसम विभाग की माने तो बीते 24 घंटे में बालाघाट में हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई है। प्रदेश में हवाओं का जो रुख है वो उत्तर और उत्तर पश्चिमी बना हुआ है, जिससे मौसम में हल्की ठंडक है, ज्यादा ठंडक का असर नहीं दिख रहा है। हालांकि सुबह और शाम में ठंडक देखी जा रही है। मौसम विभाग की माने तो ट्रफ के रूप में एक पश्चिमी विक्षोभ पश्चिमी हिमाचल क्षेत्र में सक्रिय बना हुआ है। बादलों के आने जाने का सिलसिला जारी है और इससे दिन का तापमान गिर रहा है। बंगाल की खाड़ी से आ रही नमी के कारण भोपाल, जबलपुर, होशंगाबाद संभाग के जिलों में छिटपुट बारिश हो सकती है। वहीं आपको बता दें कि पिछले 24 घंटे में बालाघाट जिले के कुछ इलाकों में हल्की बारिश रिकॉर्ड की गई। ऐसे में आने वाले 24 घंटे में बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट जिले में कहीं कहीं पर हल्की बारिश की संभावना है और शेष बाकी जिलों में मौसम जो है वो शुष्क बना रहेगा, यानी कि न्यूनतम तापमान में ज्यादा परिवर्तन नहीं हुआ है और ऐसे में ज्यादा परिवर्तन देखा भी नहीं जाएगा। वहीं मौसम विभाग की माने तो भोपाल, इंदौर, सतना के साथ तमाम जो जिले हैं वहां पर मौसम शुष्क रहने वाला है। मध्य प्रदेश के केवल बैतूल, छिंदवाड़ा, सिवनी, बालाघाट जिले में ही बारिश की संभावना बनी हुई है और यहां पर भी हल्की छिटपुट बारिश होगी। तेज बारिश के आसार फिलहाल बनते हुए नहीं दिख रहे हैं। आपको बता दें कि उत्तर भारत के अधिकतर राज्यों में अब ठंड का असर कम हो रहा है और धूप खिलने से न्यूनतम तापमान में बढ़ोतरी हो रही है, जिसका असर जो है वो मध्य प्रदेश में भी देखने को मिल रहा है और इसी के चलते मध्य प्रदेश के अलग अलग जिलों में तापमान में बढ़त हुई है। मध्य प्रदेश में भोपाल, राजगढ़, रायसेन, विदिशा, सीहोर, श्योपुर, मुरैना, भिंड, अशोकनगर, गुना, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, चांचौड़ा, इंदौर, जबलपुर, रीवा, होशंगाबाद, सागर के साथ तमाम जिले जहां पर रीवा, सतना, सिंगरौली, सीधी, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, दमोह, पन्ना, सागर, निवाड़ी, अनूपपुर, उमरिया, शहडोल, इन सभी जिलों में तापमान जो है वो सामान्य बना हुआ है। सभी जिलों में सुबह और शाम को ठंडक का एहसास हो रहा है। बाकी सभी जिलों में मौसम पहले की तरह सामान्य रहेगा। हर दिन मौसम से अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही वीडियो को लाइक कर हमें सपोर्ट करें। धन्यवाद।